Hello friends, barnalafood में आपका स्वागत है। आज हमने कुछ पैनकेक जैसा बनाया है जिसमें सारी सब्जियां भी हम डाल सकते हैं और बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं। बच्चे भी खुश होकर खाएंगे। बहुत ही टेस्टी बनता है, बहुत ही जल्दी बन जाता है। ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करिएगा। इसको बनाने के लिए हमने ब्रेड कम ली है थोड़ी और थोड़ा हमने एक कटोरी चावल का आटा लिया है। उसको पानी डालकर घोलेंगे, थोड़ा पतला ही घोल बनाएंगे, ज़्यादा थिक नहीं करेंगे इसको। इसको घोलकर साइड में रख देंगे। अब हम थोड़ी सब्जियां को बनाएंगे। एक पैन ले लिया है, उसमें घी डालना है। उसमें हम डालेंगे राई थोड़ी और थोड़ी सौंफ, उसको चटकने देंगे। इसमें डालेंगे थोड़ी लहसुन कटी हुई, अदरक, इसको भी भून लेंगे। दो हरी मिर्च हमने कट कर दी है और एक बड़ा प्याज कट करके डाल दिया है। इसको भी हम थोड़ा भून लेंगे अच्छी तरह से। इसको भूनने के बाद हमने थोड़ी सब्जियां काट के रखी हैं। अब हम इसमें शिमला मिर्च डाल देंगे, इसको भी थोड़ा हल्का भून लेंगे। थोड़े हमने इसमें मटर डाले हैं, इसको भी हल्का भून लेंगे। अब इसमें हमने दो कटे हुए टमाटर डाल दिए हैं, इसको भी थोड़ा नरम होने देंगे। अब इसमें पत्ता गोभी काट के डाल दी है। बच्चे जो सब्जियां नहीं खाते वो ऐसे सारी सब्जियां इसमें डालकर खा लेते हैं, उन्हें पता ही नहीं चलता कि कौन-कौन सी सब्ज़ी इसमें डाली गई है। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा नमक डालकर इसको पकने देंगे और थोड़ा अमचूर पाउडर और थोड़ा मिर्ची पाउडर हमने इसमें डाल दिया है स्वाद के अनुसार अपने। और ये हमारा मसाला है जो बिल्कुल रेडी हो गया है। इधर हमारा जो डो है उसने भी रेस्ट कर लिया है और सारा डो हम इसमें मिक्स कर देंगे। और इसमें दो उबले हुए हमने आलू ले लिए, वो भी क्रश करके डाल दिए। थोड़ा हमने धनिया डाल दिया है और इसको और पानी डालकर पतला करेंगे। थोड़ा हम इसमें बेकिंग सोडा डालेंगे, जहाँ हम इसमें इनो डाल सकते हैं और पानी डालकर इसको पतला करेंगे। और एक फ्राई पैन ले लिया है, उसको ग्रीस करेंगे अच्छी तरह से और इसमें हम ये डाल देंगे। जितना बड़ा बनाना चाहते हो, छोटे-छोटे भी बना सकते हैं, बड़ा भी बना सकते हैं। हमने थोड़ा बड़ा डाला है। और एक ट्रिक और है, अगर इसको पलटने में थोड़ी मुश्किल आए तो प्लेट नीचे लगाकर जैसे हम केक निकालते हैं ऐसे हम इसे पलट सकते हैं। थोड़ा बड़ा है इसलिए दिक्कत आई, हमने ऐसे ही किया, प्लेट लगाकर इसे पलट लिया। प्लेट में पलट लेंगे पहले, देखिए, और देखिए प्लेट में आ गया। अब इसमें हम डाल देंगे फ्राई पैन में, डाल दिया था पहले, ऐसे हम कर सकते हैं। देखिए पैनकेक है जो हमारा बनकर बिल्कुल रेडी हो गया है सर्विंग के लिए। Thank you.